Hello friends, I am Monika. Important appointment का आपके लिए सेकंड पार्ट लेके आई हूँ। जैसे कि आप जानते हैं कि इम्पोर्टेंट Appointment की जो आपने वीडियो देखी थी उसको आपने बहुत अच्छा बताया था, लेकिन फिर भी मुझे कुछ कमियाँ लगी थी, उसको सुधारते हुए मैं आगे लेके आई हूँ उसका सेकंड पार्ट। तो चलिए सेकंड पार्ट की बात करते हैं। सेकंड पार्ट में हम करते हैं, ठीक है, यहाँ से स्टार्ट करते हैं कि ललित कला अकेडमी के अध्यक्ष कौन हैं। ललित कला अकेडमी के अध्यक्ष, जैसे कि आप बच्चों ने सबने बोला था फ्रेंड्स ने कि बाइलिंगुअल चाहिए, इंग्लिश में भी चाहिए, हिंदी में भी चाहिए, तो दोनों में ही आपके लिए लेके आए हैं। तो ये जो है ललित कला अकेडमी के अध्यक्ष की बात करेंगे तो ये हैं हमारे उत्तम पचरने जी। कौन है? उत्तम पचरने। ठीक है, इसकी बात करें तो ये है ना एक तरह का एनजीओ है जो कि न्यू दिल्ली में इसका हेडक्वार्टर है। कहाँ पे है इसका हेडक्वार्टर? न्यू दिल्ली में इसका हेडक्वार्टर है और ये मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर के अंडर आता है। ठीक है, किसके अंदर आता है? मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर, जिसके मिनिस्टर हैं महेश शर्मा जी। ठीक है, कौन है इसके वो महेश शर्मा जी। ठीक है, चलिए हम आगे बात करते हैं। ठीक है, मैं उत्तम पचरने जी हैं, इसके एनजीओ, ये एक टाइप के एनजीओ है जो कि नई दिल्ली में इसका हेडक्वार्टर है, रविंद्र भवन के नाम से इसको जाना जाता है और ये मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर में है, जिसके जो मिनिस्टर हैं वो हैं महेश शर्मा जी। अब बात करते हैं हम साहित्य अकेडमी की। साहित्य अकेडमी, सॉरी, साहित्य अकेडमी की बात कर रहे हैं। साहित्य अकेडमी के अध्यक्ष जो हैं वो हैं चंद्रशेखर खाबरा। कौन है इसके? चंद्रशेखर खाबरा। अब इसकी बात करें तो ये भी ललित कला अकेडमी की तरह ही है, ये इसका हेडक्वार्टर भी दिल्ली में है और ये भी मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर के अंतर्गत आता है। तो इसके मिनिस्टर जो हैं वो कौन है? हमारे महेश शर्मा जी। ठीक है, ये प्रेसिडेंट के द्वारा अपॉइंट किए जाते हैं। अब बात करते हैं लोक लेखा समिति की। लोक लेखा समिति पीएसी, पब्लिक अकाउंट कमेटी, इसके चेयरमैन कौन है? इसके चेयरमैन है मल्लिकार्जुन खड़गे। ठीक है, ये स्पीकर ऑफ लोकसभा जो होती हैं वो इस अपॉइंट करते हैं। स्पीकर ऑफ लोकसभा कौन है हमारी? वो है सुमित्रा महाजन। कौन है हमारी स्पीकर? सुमित्रा महाजन जी। ठीक है, जो ये पब्लिक अकाउंट कमेटी है, ये हमारी जो पुनर्गठन हुआ है इसका 1 मई 2018 में हुआ है। ठीक है, ये रिपोर्ट देता है स्पीकर को। ये क्या करता है, इसका काम होता है कि जो हमारे कैग, जो भारत सरकार के खर्चे होते हैं उसकी ऑडिटिंग करती है। कैग की रिपोर्ट को ये जांचती है और पार्लियामेंट्री, पार्लियामेंट की बोर्ड पे रखती है ये। ठीक है, अब बात करते हैं, आगे चलते हैं, हम आगे बात करते हैं प्राकलन समिति, एस्टिमेट कमेटी, जिसके अध्यक्ष कौन है? मुरली मनोहर जोशी जी हैं, जिसको है ना लोकसभा की जुड़वा बहन कहा जाता है। किसकी जुड़वा बहन कहा जाता है? लोकसभा की ही, लोक लेखा समिति की ही जुड़वा बहन कहा जाता है। और इसमें जो है 30 मेंबर होते हैं। ठीक है, 30 मेंबर में जो 15 मेंबर होते हैं वो 15 मेंबर तो होते हैं पंद्रह मेंबर तो होते हैं लोकसभा से और सात मेंबर होते हैं राज्यसभा से। ये एक वर्ष के लिए होती है, इसकी मुख्य भूमिका होती है, ठीक है। अब यह भी क्या करता है, कैग के द्वारा दिए गए लेखा परीक्षण संबंधी जांच करती है। अब बात करते हैं आगे, ठीक है, आगे बात किसकी करते हैं, राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग की, N R N H R C, national human right commission, जिसके अध्यक्ष कौन है, एच एल दत्तू, ठीक है। एच एल दत्तू इसके क्या हैं, वो अध्यक्ष हैं। इसकी फॉर्मेशन की बात करें तो इसकी फॉर्मेशन जो हुई थी वो किस कब हुई थी, 1993 में हुई थी, ठीक है, 12 अक्टूबर 1993 में हुई थी। इसका हेडक्वार्टर जो है नई दिल्ली में है और जो इसके सेक्रेटरी जनरल हैं वो हैं जनरल जयदीप गोविंद जी, ठीक है। अब आगे चलते हैं, आगे बात करते हैं किसकी, आगे बात करते हैं हम इंडियन कॉम्पिटिटिव कमीशन, भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग, जिसके अध्यक्ष कौन है हमारे अशोक कुमार गुप्ता जी। अब इसकी बात करते हैं कि इसकी फॉर्मेशन कब हुई थी, इसकी फॉर्मेशन हुई थी 2003 में, जिसके सेक्रेटरी कौन है, पी के सिंह है और इसका हेडक्वार्टर भी कहाँ है, नई दिल्ली में है, ठीक है। अब आगे चलते हैं, आगे जो है हम बात कर रहे हैं सीबीएसई की। जैसा कि आप सभी को पता होगा कि सीबीएसई क्या है, क्या है सीबीएसई। सीबीएसई है central board of secondary education, ठीक है, जिसकी फॉर्मेशन 1962 में हुई थी और नई दिल्ली में इसका हेडक्वार्टर है। इसके जो अध्यक्ष की बात करें हम तो चेयरमैन की बात करें तो वो हैं अनीता करबाल, जो कि आईएएस ऑफिसर थी। और ये किसके अंदर आता है, ये सीबीएसई, एनसीईआरटी ये सब आता है ministry of ministry of human resource and development MHRD, जिसके मिनिस्टर कौन है, प्रकाश जावड़ेकर जी हैं, ठीक है। जो एनसीईआरटी की, अब एनसीईआरटी की भी इसके साथ में बात कर लेते हैं। एनसीईआरटी के कौन है, ऋषिकेश सेनापति जी हैं, जिसके प्रेसिडेंट जो है प्रकाश जावड़ेकर, जो कि एमएचआरडी के मिनिस्टर हैं और इसका हेडक्वार्टर भी दिल्ली में है। और एनसीईआरटी की फुल फॉर्म पूछ लेते हैं तो फुल फॉर्म क्या है इसकी, national council of educational research and training, ठीक है। अब आगे चलते हैं, आगे बात करते हैं सीबीडीटी की। सीबीडीटी की जैसा कि आपने आप सभी को पता होगा कि सीबीडीटी के चेयरमैन कौन बने हैं, प्रमोद चंद्र मोदी जी, ठीक है। कौन बने हैं सीबीडीटी के, प्रमोद चंद्र मोदी की, मोदी जी, ठीक है। अब इसकी बात कर लेते हैं कि ये है क्या सीबीडीटी। सीबीडीटी की फुल फॉर्म की बात करें तो ये है central board of direct tax, ठीक है। इसके जो पहले थे एक्स की, मतलब ये जो प्रमोद चंद्र मोदी जी हैं, ये किसके बाद बन के आए हैं, जैसा कि आप अभी जानते हैं कि सुशील चंद्र जो थे वो पहले हमारे सीबीडीटी के चेयरमैन थे, जिनके बाद में कौन बने हैं, प्रमोद चंद्र मोदी जी बने हैं। और जो सुशील चंद्र थे वो कौन हो गए हैं अब, इलेक्शन कमिश्नर, चुनाव आयुक्त। और कौन है इनके साथ में, कौन है, अशोक लवासा जी। और हमारे सीईसी, पिछली वीडियो में बताया था दोस्तों कि सीईसी कौन है हमारे, सीईसी है हमारे सुनील अरोड़ा जी। कौन है, सुनील अरोड़ा जी। जिसको नहीं पता हो वो पिछली लास्ट वाली वीडियो जरूर देखें, ठीक है।
अब बात करते हैं आगे तेलंगाना हाईकोर्ट के मुख्य न्यायाधीश कौन है? टी बी एन राधाकृष्णन है। तेलंगाना को अपना अलग हाईकोर्ट मिल गया है, जिसके जज कौन बने हैं हमारे? टी बी राधाकृष्णन जी। इसकी फॉर्मेशन जो हुई थी एक जनवरी 2019 को हुई थी। लोकेशन कहाँ है इसकी? हैदराबाद तेलंगाना में है। अब बात करते हैं एल आई सी की। एल आई सी के कार्यवाहक के अध्यक्ष जो हैं वो प्रेजेंट टाइम पे है हमारे हेमंत भार्गव जी। ठीक है, अब एल आई सी की कुछ अलग से इंफॉर्मेशन जान लेते हैं। एल आई सी की फुल फॉर्म क्या होती है? Life insurance corporation of India, जिसका हेडक्वार्टर कहाँ है? इसका हेडक्वार्टर है मुंबई में, मुंबई महाराष्ट्र इंडिया में। ठीक है, और इसकी फाउंडेड फॉर्मेशन कब हुई थी? नाइनटीन, ये 1956 में इसकी फॉर्मेशन हुई थी और इसके चेयरमैन एंड एमडी जो है हेमंत भार्गव जी हैं। दोस्तों इसकी टैगलाइन की बात करते हैं, क्योंकि टैगलाइन इसकी पूछ ली जाती है, तो टैगलाइन क्या है इसकी? जैसा कि आप सबने सुना भी होगा, जिंदगी के साथ भी और जिंदगी के बाद भी। ठीक है, अब बात करते हैं ओ एफ बी के महानिदेशक तथा अध्यक्ष की। तो कौन है हमारे? जैसा कि इसमें आप देख रहे हैं सौरभ कुमार जी इसके कौन है? अध्यक्ष हैं। ठीक है, अब बात करते हैं ओ एफ बी है क्या? ओ एफ बी है हमारा ordnance factory board, ordnance factory board ministry of defence के अंदर ये आता है। किसके अंदर आता है? मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस। और जैसे कि आप सब जानते होंगे कि मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस की जो मिनिस्टर हैं वो कौन है? निर्मला सीतारमण। कौन है? निर्मला सीतारमण जी। ठीक है, अब आगे इसकी बात करते हैं कि इसका हेडक्वार्टर कहाँ है। इसका हेडक्वार्टर की बात करें तो कोलकाता में, कोलकाता में है। ठीक है, और ये भी 1802 में इसकी फॉर्मेशन हुई थी। ठीक है, अब आगे चलते हैं, आगे बात करते हैं हम एयर इंडिया की। एयर इंडिया के चेयरमैन व एमडी जो हैं, हम अभी आपने नाम सुना होगा अश्विनी लोहानी जी, जो कि हमारे क्या थे, ये रेलवे बोर्ड के चेयरमैन थे। अब ये किसके वहाँ से तो हट गए हैं और यहाँ पे ये अश्विनी लोहानी जी किसके बन गए हैं, ये एयर इंडिया के। तो अब ये जिसके थे, ये रेलवे बोर्ड के थे, तो आर, तो उसके कौन बने हैं? अब उसके बने हैं वी के यादव। ठीक है, विनोद कुमार यादव। ठीक है, अब आगे बात करते हैं कि एयर इंडिया की बात करते हैं, थोड़ी सी एयर इंडिया की जानकारी ले लेते हैं। एयर इंडिया का हेडक्वार्टर की बात करें तो ये नई दिल्ली में है और ये 15 अक्टूबर 1932 में इसकी फॉर्मेशन हुई थी। 1932 याद रखना, 1932 में इसकी फॉर्मेशन हुई थी, ये बना था। और इसका हब जो है वो है फर्स्ट जो है इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट जो कि नई दिल्ली में, दिल्ली में है। और सेकंड की बात करें तो छत्रपति शिवाजी इंटरनेशनल एयरपोर्ट जो कि मुंबई में है। इसके जो फाउंडर थे, फाउंडर मतलब इसके जो बनाने वाले थे वो कौन थे? जे आर डी टाटा।
ठीक है, जिन्होंने 1932 में बनाया था। अब आगे बात करते हैं इरडा की। इरडा क्या है? इरडा की फुल फॉर्म की बात कर लेते हैं पहले। Insurance regulatory and development authority, ये कब बना था? ये हमारा 1999 में बना था, जिसका हेडक्वार्टर हैदराबाद में है। और इसकी जो पहले इसका हैदराबाद में अब है, हैदराबाद से पहले कहाँ था? दिल्ली में था, जो कि 2001 में ये चेंज हो गया था। सबसे पहले कहाँ था? दिल्ली में था, फिर चेंज होके ये हैदराबाद में आया है। ठीक है, और इसके चेयरमैन की बात करें तो चेयरमैन कौन है इसके? सुभाष चंद्र खुंटिया जी। ठीक है, आ, आगे बात करते हैं आईसीसी की प्रथम स्वतंत्र महिला निदेशक। प्रथम स्वतंत्र महिला निदेशक की बात हो रही है तो कौन है? इंदिरा नूई जी। ठीक है, कौन है? इंदिरा नूई। तो आईसीसी की बात कर लेते हैं। आईसीसी क्या है? आईसीसी है इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल। इसका मोटो है क्रिकेट फॉर गुड। इसकी फॉर्मेशन की बात करें तो इसकी फॉर्मेशन 1909 में हुई थी और ये है दुबई यूएई, दुबई यूएई में इसका क्या है? हेडक्वार्टर है यूएई। ठीक है, आगे बात करते हैं कि इसके चेयरपर्सन की। चेयरपर्सन कौन है इसके? शशांक मनोहर जी। और इसमें जो मेंबरशिप कंट्री हैं वो हैं 105 कंट्रीज हैं। ठीक है, इसके सीईओ कौन है? मानू सावने जी हैं। ठीक है, इतनी इंफॉर्मेशन आईसीसी के बारे में पता होनी चाहिए। अब बात करते हैं हॉकी इंडिया की। हॉकी इंडिया के अध्यक्ष कौन है? मोहम्मद मुश्ताक अहमद, जो अभी बने हैं। इसके कोच कौन है? हरेंद्र सिंह। जो रिमूव कोच जो पहले थे वो कौन थे? हरेंद्र सिंह, जो कि रिमूव हो गए हैं। और कौन बने हैं? मोहम्मद मुश्ताक अहमद। इसका हेडक्वार्टर की बात करें तो हेडक्वार्टर इसका नई दिल्ली में है और इसकी फॉर्मेशन की बात करें तो 2009 में फॉर्मेशन हुई थी। ठीक है, अब आगे चलते हैं, आगे बात करते हैं कुछ इनकी। तो ये है new India assurance company limited. Insurance company limited की बात कर रहे हैं कि इसके सीएमडी कौन है। सीएमडी, ठीक है, इसकी बात करें तो इसके सीएमडी हैं हमारे अतुल सहाय। कौन है? अतुल सहाय। ठीक है, अब इसकी बात कर लेते हैं कि इसका हेडक्वार्टर कहाँ था। इसका हेडक्वार्टर मुंबई में है, मुंबई महाराष्ट्र फाउंड, मुंबई महाराष्ट्र। इसकी फाउंडेशन जो हुई, फाउंड जो हुआ था ये, ये कब हुआ था? 1919 में। और इसके सीएमडी जैसे मैं बता चुकी हूँ कौन है? अतुल सहाय। ठीक है, आगे चलते हैं, आगे बात करते हैं इंडियन न्यूज़ सोसाइटी के अध्यक्ष की। इंडियन न्यूज़ सोसाइटी के अध्यक्ष कौन है? जयंत मामेन मैथ्यू। जयंत मामेन मैथ्यू। इसकी फॉर्मेशन जो है 1939 में हेडक्वार्टर 1939 में हुई थी और हेडक्वार्टर की बात करें तो वो नई दिल्ली में ही है। ठीक है, इसके प्रेजेंट प्रेसिडेंट कौन है? जयंत मामेन मैथ्यू। ठीक है, अब आगे बात करते हैं, आगे क्या है हमारा परमाणु ऊर्जा आयोग।
एटॉमिक एनर्जी कमीशन, जिसके अध्यक्ष कौन है? कमलेश नीलकंठ व्यास। इसको शॉर्ट में बोल देते हैं के एन व्यास, ठीक है? के एन व्यास के नाम से क्वेश्चन पूछे भी जा रहे हैं। इसके हेडक्वार्टर की बात करें तो इसका हेडक्वार्टर मुंबई में है और 1958 में इसकी फॉर्मेशन हुई थी। कब हुई थी? 1958 में, ठीक है? आगे बात करते हैं भारतीय भारतीय उद्योग परिसंघ के अध्यक्ष की, जो कि हमारे इसके अध्यक्ष की बात करें तो इसके अध्यक्ष कौन है? राकेश भारती मित्तल जी, ठीक है? इसका हेडक्वार्टर बात करें तो हेडक्वार्टर इसका जैसा कि नई दिल्ली में इसका हेडक्वार्टर है और इसकी फॉर्मेशन जो हुई थी 1895 में इसकी फॉर्मेशन हुई थी, ठीक है। इसके डायरेक्टर जनरल की बात करें तो चंद्रजीत बनर्जी, चंद्रजीत बनर्जी इसके क्या हैं? डायरेक्टर जनरल हैं चंद्रजीत बनर्जी, ठीक है। इसको अलग से जो मैं इंफॉर्मेशन देती हूँ ये पीडीएफ में नहीं मिलेगी तो इसको आप अलग मतलब वीडियो से ही नोट करते रहना। और आगे बात कर रहे हैं हम, आगे बात करते हैं हम इसकी खेल भारतीय खेल प्राधिकरण के महानिदेशक की। भारतीय खेल प्राधिकरण यानी कि स्पोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया कौन है? नीलम कपूर। जैसा कि आपको दिख रहा है नीलम कपूर इसके क्या हैं? भारतीय खेल प्राधिकरण के महानिदेशक हैं। और जो इसकी फॉर्मेशन की बात करें तो 1961 में इसकी फॉर्मेशन हुई थी और इसका हेडक्वार्टर दिल्ली इंडिया में है, ठीक है। अब आगे चलते हैं, आगे चलते हैं, आगे देखते हैं कि आगे किसको पूछा बताया गया है पेटीएम पेमेंट बैंक। जैसे कि आप जानते हैं पेटीएम के बारे में, आप जानते होंगे पेटीएम के फाउंडर और सीईओ हमारे विजय शेखर शर्मा थे और इसकी जो पेटीएम जो बना था वो 2010 में बना था, ठीक है। लेकिन ये पेटीएम पेमेंट बैंक 2019 में ही, सॉरी 2018 में, ठीक है, 2018 में कौन लेके आए थे इसको? अरुण जेटली जी लेके आए थे, उनके द्वारा लॉन्च किया गया था। और इसका हेडक्वार्टर जो पेटीएम की बात करें, पेटीएम का हेडक्वार्टर कहाँ है? नोएडा यूपी में है, ठीक है। और जो हमारे पेटीएम पेमेंट बैंक की बात करें तो इसके जो सीईओ हैं वो हैं सतीश कुमार गुप्ता जी, ठीक है। आगे चलते हैं, आगे बात करते हैं हम राष्ट्रीय महिला आयोग की अध्यक्ष की, नेशनल कमीशन फॉर वुमेन, इसकी कौन है? रेखा शर्मा है, ठीक है। रेखा शर्मा की आगे बात कर लेते हैं, ठीक है। एनसीडब्ल्यू के नाम से इसको शॉर्ट में जाना जाता है, एनसीडब्ल्यू, ठीक है। इसकी जो फॉर्मेशन हुई थी 1992 में हुई थी और जो इसके जो ये बना था, ये बना था national commission for women act 1990 के तहत बना था। और इसके जो फर्स्ट हेड की बात करें तो फर्स्ट हेड इसके जयंती पटनायक थे और अभी कौन है? रेखा शर्मा जी, ठीक है। इसका हेडक्वार्टर जो है नई दिल्ली में है और इसके हेडक्वार्टर के नाम जो है उसका नाम है निर्भया भवन, ठीक है। अब बात करते हैं, ये ये तो आपको पहले बता चुकी हूँ मैं, भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग के अध्यक्ष कौन है? अशोक गुप्ता जी। ये दोबारा से आ गया है, कोई नहीं, दोबारा से पढ़ लेना, याद हो जाएगा आपको। अब बात करते हैं इंटरनेशनल कबड्डी फेडरेशन की, इसके प्रेसिडेंट कौन है? जनार्दन सिंह गहलोत। जनार्दन सिंह गहलोत की बात जो है ये अभी बने हैं 2018 में। अब हम बात करते हैं कि इसकी इंटरनेशनल कबड्डी फेडरेशन की ये 2004 में बनी थी, ठीक है। कब बनी थी? 2004 में ये बनी थी, ठीक है। अब आगे चलते हैं, आगे बात करते हैं एनजीटी की। एनजीटी क्या है? एनजीटी है नेशनल ग्रीन ग्रीन ट्रिब्यूनल, जिसके चेयरमैन कौन है? आदर्श कुमार गोयल। इसका काम क्या होता है? इसका काम ये होता है कि जो पर्यावरण संबंधी मामले होते हैं, जैसे कि रियो डी जेनेरियो में जब सबमिट हुई थी तो उसमें पर्यावरण को लेके हुई थी, ठीक है, तो उसी के संबंधी में ये बनाई गई है। और ये जो है एनजीटी 2010 में बनाई गई है और ये इसका हेडक्वार्टर नई दिल्ली में है। और इसके जो काम होता है वो होता है पर्यावरण संबंधी मामलों पर सुनवाई करना, जैसे कि यमुना हुई या फिर जो भी पर्यावरण संबंधी प्रदूषण होता है उसकी ये सुनवाई करता है, ठीक है। अब आगे चलते हैं, आगे बात करते हैं फिक्की की। फिक्की की फुल फॉर्म की बात कर लेते हैं। फिक्की की फुल फॉर्म जो होती है, जैसे कि आपको पता भी होगा कि फिक्की की फुल फॉर्म क्या होती है, ठीक। इसकी जो हमारी इसके अंतर्गत जो कंपनीज आती हैं वो कितनी कंपनी आती हैं उसकी बात कर लेते हैं। जैसे कि इसमें ढाई लाख कंपनीज जो हैं इसके अंदर आती हैं, S M Es and M N Cs इसके अंदर आती हैं। ये इनडायरेक्ट मेंबरशिप होती है। इसके प्रेसिडेंट की बात करें तो संदीप सोमानी जी इसके प्रेसिडेंट हैं और वाइस प्रेसिडेंट की बात करें तो इसके वाइस प्रेसिडेंट हैं संदीप उदय शंकर जी और सेक्रेटरी जनरल की बात करें तो ये हैं हमारे दिलीप सुनोय जी। इसका हेडक्वार्टर जो है वो है हमारा नई दिल्ली में और ये इसकी जो सर्विस होती है वो बिजनेस प्रमोशन करने की होती है, ठीक है। इसमें जो है इंडिया की बारह स्टेट हैं और आगे अदर जो आठ स्टेट कंट्री अदर कंट्रीज भी इसके अंदर आती हैं। आगे चलते हैं एसबीआई लाइफ इंश्योरेंस की, जिसके जो अध्यक्ष की बात करें तो इसके अध्यक्ष कौन है? संजीव नौटियाल जी। कौन है इसके अध्यक्ष? संजीव नौटियाल जी, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। हाँ, फिक्की की फुल फॉर्म बताना भूल गई थी। फिक्की की फुल फॉर्म क्या है? Federation of Indian Chamber of Commerce and Industry, ठीक है। इसकी स्थापना 1927 में हुई थी, ठीक है। महात्मा गांधी जी की सलाह पे हुई थी, जीडी बिरला ने और पुरुषोत्तम दास ने इसको बनवाया था, ठीक है। लाइफ इंश्योरेंस की बात करेंगे, लाइफ इंश्योरेंस के कौन है अध्यक्ष? संजीव नौटियाल जी हैं। और ये बस इसके बारे में तो इतनी इन्फॉर्मेशन काफ़ी है। आगे चलते हैं जल्दी से एनटीए की बात कर लेते हैं। एनटीए क्या है? नेशनल एग्जामिनेशन एजेंसी, जिसके अध्यक्ष की बात करें तो कौन है हमारे? विनीत जोशी जी हैं। इसके अंदर क्या आते हैं? इसके अंतर्गत सीबीएसई, एआईसीटीई, यूजीसी, ये इन सब का परीक्षा नोडल एजेंसी है ये, ठीक है। ये 2007 में बन, सत्रह में बना था। और जैसे कि NEET, NET, CMAT, GPAT, JEE mains, ये सब एग्जाम कंडक्ट कराती है, ठीक है। इसके फर्स्ट डायरेक्टर जनरल कौन है? ये फर्स्ट ही हैं विनीत जोशी जी, ठीक है। अब यूजीसी की बात कर लेते हैं। यूजीसी की बात करेंगे तो यूजीसी की फुल फॉर्म की बात करेंगे, यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन इसकी फुल फॉर्म होती है। और इसका हेडक्वार्टर की बात करेंगे तो इसका हेडक्वार्टर नई दिल्ली में है। इसकी फॉर्मेशन जो हुई थी नाइनटीन सिक्स में हुई थी। और इस जो ये आते हैं, ये जो स्टडी से रिलेटेड जितने भी आते हैं, जब आपको पता ही होगा कि ministry of human resource development के अंतर्गत आते हैं और ये जो है डिपार्टमेंट ऑफ हायर एजुकेशन के अंदर भी आता है, एनसीईआरटी वगैरह सब इसी के अंदर आते हैं, ठीक है। इसके जो अध्यक्ष की बात करें, चेयरमैन की बात करें तो कौन है? धीरेन्द्र पाल सिंह जी। अब इक्कीसवें की, इक्कीसवें विधि आयोग के अध्यक्ष की बात कर लेते हैं। इक्कीसवें विधि आयोग के अध्यक्ष कौन है? Law commission of twenty first law commission के चेयरमैन कौन है? न्यायमूर्ति बलबीर सिंह चौहान, ठीक है। ये इसके क्या हैं? अध्यक्ष हैं। आगे बात करते हैं, आ, देखते हैं कि ये जो है इक्कीसवें विधि आयोग के अध्यक्ष न्यायमूर्ति बलबीर सिंह जी हैं और ये ministry of law and justice की एडवाइजरी बॉडी की तरह काम करता है, ठीक है। इसकी जो फॉर्मेशन हुई थी, इसकी फॉर्मेशन 1834 में हुई थी, ठीक है। ये बस इत, आज के लिए इतना ही। जो ये सेशन था आज का, ये कैसा लगा आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो अगर पसंद आई हो तो please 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 like share ज़रूर करना, क्योंकि शेयर करने से क्या होता है, शेयर करने से आप भी देख पाते हैं और जो जिन स्टूडेंट्स को इसकी ज़रूरत होती है वो भी देख लेते हैं। जैसे कि इस वीडियो में से आपके बहुत सारे क्वेश्चन लगे भी होंगे, ऐसे ही इसमें से आगे बहुत सारे क्वेश्चन लगेंगे, ठीक है। Thank you, thank you for watching this video, this class. Thank you.